नमस्कार दोस्तों, GKArjunsir YouTube channel पे आपका एक बार फिर स्वागत है। मिशन प्रवक्ता परीक्षा 2021 pgt इतिहास प्रैक्टिस सेट 93 में। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। वीडियो प्रारंभ करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन की घंटी को क्लिक करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं अगला वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर सबसे पहले पहुंचे। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। हाँ, अगर आप लोगों को इससे पिछला यानी प्रैक्टिस सेट 92 तक वीडियो देखना है तो उसका एक प्लेलिस्ट बना हुआ है हमारे चैनल पर, जिसका नाम है UP PGT इतिहास, और उस प्लेलिस्ट का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, तो वहाँ से भी आप लोग डाउनलोड करना चाहें या वहाँ से आप लोग देखना चाहें तो देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो प्रारंभ करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 है, अमीर खुसरो के, अमीर खुसरो के खज़ाइन उल फुतूह में किसके सैनिक अभियानों का विवरण है? खज़ाइन उल फुतूह अमीर खुसरो एक लिखा है, उसमें किसके सैनिक अभियानों का विवरण, विवरण दिया गया है? देखिए ऑप्शन दिया है, दक्षिण भारत में मलिक काफूर, मेवात प्रदेश में सुल्तान बलबन, गुजरात में मोहम्मद तुगलक, उड़ीसा में फिरोज तुगलक। तो इसमें आंसर हो जाएगा दक्षिण भारत में मलिक काफूर। तो खज़ाइन उल फतह में जो है मलिक काफूर के सैन्य अभियानों का विवरण दिया गया है। इसके अलावा अलाउद्दीन खिलजी के दक्कन अभियान की भी व्याख्या किया गया है और मंगोल आक्रमण के, के विषय में भी इस पुस्तक में जानकारी मिलती है। क्वेश्चन नंबर 2 है, राजतरंगिणी के अनुसार निर्वाचन द्वारा सिंहासन प्राप्त करने वाला राजा कौन था? निर्वाचन द्वारा सिंहासन प्राप्त करने वाला राजा कौन था, ये पूछ रहा है। इसमें दिया है गोपाल, यशकर, नंदीवर्मन, कारिकाल। तो इसमें आंसर हो जाएगा यशकर। यशकर था ये, जिसका निर्वाचन द्वारा ये शासक बना था, कश्मीर का शासक चुना गया था ये। क्वेश्चन नंबर 3 है, कहाँ के शासकों ने सुल्तान उस सर्क की उपाधि धारण की थी? सुल्तान उस सर्क दिया है उधम, बंगाल, जौनपुर, उड़ीसा। तो सुल्तान उस सर्क की उपाधि कहाँ के शासकों ने धारण की थी? तो ये धारण की थी कहाँ की?
जौनपुर की। इसका आंसर हो जाएगा सी, जौनपुर की। क्वेश्चन नंबर चार है, निम्नलिखित में से किस लेखक ने विजयनगर साम्राज्य का एक समकालीन विवरण लिखा है? ऑप्शन देखिए दिया है Shams Siraj Afif, Lins Saten, Domingo Paes, Pietro della Valle. इसमें आंसर हो जाएगा C, Domingo Paes. Question number पाँच है, निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने हाब सर्ब नामक सिंचाई कर लगाया था? हाब सर्ब नामक सिंचाई कर लगाया था। ऑप्शन देखिए दिया है इल्तुतमिश, अलाउद्दीन खिलजी, गयासुद्दीन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक। तो इसका आंसर हो जाएगा फिरोज शाह तुगलक। हाब सर्ब ये सिंचाई कर था, इसको लगाया था फिरोज शाह तुगलक ने। तो ये दिल्ली का प्रथम सुल्तान था जिसने 10% सिंचाई कर के रूप में लिया था, 10% सिंचाई कर के रूप में वसूल किया था। कौन था? फिरोज शाह तुगलक। क्वेश्चन नंबर छः है, निम्नलिखित में से किस बहमनी राजा ने विजयनगर के एक राजा के साथ वैवाहिक संबंध स्थापित किया था? तो कौन था इसमें दिया है अलाउद्दीन बहमन शाह, फिरोज शाह बहमनी, महमूद शाह, अहमद शाह। इसमें आंसर हो जाएगा B, Firoz Shah Bahmani. Question number सात है, अपने राजारोहण के ठीक पूर्व मुक्ति के रूप में सुल्तान इल्तुतमिश के पास निम्नलिखित में से कौन सा इक्ता था? तो कौन सा इक्ता था? दिया है कालपी, लखनौती, कालिंजर, बदायूं। इसमें आंसर हो जाएगा डी, बदायूं का। क्वेश्चन नंबर आठ है, कृष्णदेव राय किस अवधि के बीच विजयनगर साम्राज्य का राजा था? किस अवधि के बीच? तो ये थे ईस्वी सन 1509 से 1530 ईस्वी, 1509 से 1530 ईस्वी विजयनगर साम्राज्य के राजा था। क्वेश्चन नंबर नौ है, विजयनगर साम्राज्य के प्रमुख प्रांतपति क्या कहलाते थे? राउत, नायक, पोलिगर, मैयर। तो ये कहे जाते थे नायक, यानी विजयनगर साम्राज्य के प्रमुख प्रांतपति क्या कहलाते थे? नायक कहलाते थे। क्वेश्चन नंबर दस है, औरंगजेब ने दक्कन में निम्नलिखित में से किन दो राज्यों को जीता था? औरंगजेब ने दक्कन में निम्नलिखित में से किन दो राज्यों को जीता था? ऑप्शन देखिए दिया है इसमें बीदर एवं बीजापुर, बीजापुर एवं गोलकुंडा, गोलकुंडा में अहमदनगर, अहमदनगर एवं बीजापुर। इसका आंसर हो जाएगा बी, बीजापुर एवं गोलकुंडा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, किसके भूभाग के लिए बहमनी राज्य एवं विजयनगर साम्राज्य बार बार लड़ते रहे?
दिया है मदुरै, वारंगल, मालाबार, रायचूर दोआब। इसका आंसर हो जाएगा डी, रायचूर दोआब। रायचूर दोआब मतलब दो नदियों के बीच उपजाऊ भूमि को कहा जाता है रायचूर दोआब। और ये जहाँ संघर्ष किया था ये बहमनी राज्य विजयनगर, रायचूर दोआब, तो ये कृष्णा एवं तुंगभद्रा नदियों के मध्य स्थित था। ये एक तरफ कृष्णा नदी थी, एक तरफ तुंगभद्रा। क्वेश्चन नंबर बारह है, दक्षिण भारत में चोलों एवं उनके उत्तराधिकारियों के काल में कृषकों के संघ का अभिधान था। तो कृषकों के संघ का अभिधान क्या था? दिया है इसमें आलूमंगलम, नानादेशी, चेट्टी, चेट्टी रामेली या एब्बू रिवर। इसमें आंसर हो जाएगा चिट्टी रामेली। सी आंसर होगा चिट्टी रामेली। क्वेश्चन नंबर तेरह है, कांधार कब हमेशा के लिए मुगलों के हाथों से निकलकर सफ़ियों के पास चला गया था? सन 1606, 1617, 1622, 1632। तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा 1622 ईस्वी में। क्या होगा? 1622 ईस्वी में, यानी जहांगीर के शासनकाल में जो है कंधार मुगलों के हाथ से निकल गया था। यानी 1622 ईस्वी में पर्सिया, जिसको ईरान कहा जाता है, के हाथ में चला गया था। और शाहजहां के विद्रोह के कारण जहांगीर कंधार की रक्षा और उससे पुनः प्राप्त करने का प्रयत्न नहीं कर सका था। क्वेश्चन नंबर चौदह है, निम्नलिखित में से कौन सा हिंदू स्थापत्य का एक निदर्शन है जिस पर इस्लामी प्रभाव, निदर्शन है जिस पर इस्लामी है, ये ल है, जिस पर इस्लामी प्रभाव परिलक्षित होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा ए, कमल महल विजयनगर। इसमें आंसर होगा A, Kamal Mahal Vijayanagar. Question number पंद्रह है, मलक्का कैबे के बिना नहीं रह सकता और न कैबे मलक्का के बिना। अगर उन्हें बहुत धनी और समृद्ध बनना हो तो एशियाई व्यापार के विषय में यह टिप्पणी किसने की थी? ये टिप्पणी किसने की थी? इसका आंसर हो जाएगा डी, बारबोसा ने। किसने की थी? बारबोसा ने। क्वेश्चन नंबर सोलह है, निम्नलिखित में से कौन एक सत्रहवीं शताब्दी में नील के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था? सत्रहवीं शताब्दी में नील के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था। दिया है बालासोर, कालपी, लाहौर, सरखेज। तो इस सत्रहवीं शताब्दी में पूछ रहा है नील के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध था, तो इसमें आंसर हो जाएगा डी, सरखेज। तो नील बयाना जिले के सरखेज में होता था।
क्वेश्चन नंबर सत्रह है, अबुल फजल ने अपनी रचनाओं में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख किया है? दिया आसन विधियां या दूरदर्शक यंत्र की क्रियाशैली या गुरुत्वाकर्षण का सिद्धांत या धातु ढलाई की प्रविधि। तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा डी, धातु ढलाई की प्रविधि। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह है, अबुल फजल ने आईने अकबरी में कुछ मुगल कलाकार नाम दिए जो मुगल शिल्पकला में कार्यरत थे, उसके द्वारा दी गई सही संख्या निर्दिष्ट कीजिए। तो देखिए सत्रह है, बाईस है, अट्ठाईस है, चौंतीस है। इसमें आंसर हो जाएगा ए सत्रह। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, पानीपत का तृतीय युद्ध किसके शासनकाल में हुआ था? पानीपत का तृतीय युद्ध किसके शासनकाल में हुआ था? तो पानीपत का तृतीय युद्ध हुआ था किसके शासनकाल में? ऑप्शन दिया मोहम्मद शाह, आलमगीर द्वितीय, शाह आलम द्वितीय, जहांदार शाह। इसका आंसर हो जाएगा सी, शाह आलम द्वितीय। क्वेश्चन नंबर बीस है, सोलहवीं एवं सत्रहवीं शताब्दियों में यूरोपवासी प्रौद्योगिकी की निम्नलिखित वस्तुओं में से किस एक को भारत नहीं लाए थे? किस एक को भारत नहीं लाए थे? दिया है अश्वचालित वाहन, बीज व पितृ, लौह लंगर, दर्पण। तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा डी, दर्पण। क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, चांदी का सिक्का रुपया सर्वप्रथम किसने चलाया था? चांदी का सिक्का रुपया सर्वप्रथम किसने चलाया था? तो सिकंदर लोदी, हुमायूं, शेरशाह सूरी, अकबर। तो चांदी का सिक्का रुपया सर्वप्रथम किसने चलाया था? तो ये चलाया था शेरशाह सूरी ने। सी इसका आंसर होगा शेरशाह सूरी। क्वेश्चन नंबर बाईस है, निम्नलिखित में से किस राजपूत राज्य के उत्तराधिकारी के मामले में सम्राट जहांगीर ने हस्तक्षेप किया और अपनी पसंद के व्यक्ति को राज सिंहासन पर बैठाया? दिया आमेर, मारवाड़, बीकानेर, जैसलमेर। तो इसमें आंसर हो जाएगा बी, मारवाड़। क्वेश्चन नंबर तेईस है, दिल्ली सल्तनत में फिरोज शाह तुगलक के बाद नहरों से पानी की आपूर्ति पर ध्यान देने वाला मुगल शासक कौन था? तो ध्यान देने वाला मुगल शासक कौन था? हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां। इसका आंसर हो जाएगा डी, शाहजहां था। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, राजकुमार दारा शिकोह ने निम्नलिखित में से किसकी रचना की थी? राजकुमार दारा शिकोह ने निम्नलिखित में से किसकी रचना की थी? तो दारा शिकोह ने किसकी रचना की थी? दिया है फुवैद उल फवाद या चाहार गुलशन या चाहार चमन या मजम उल बहरीन।
तो इसमें आंसर हो जाएगा राजकुमार दारा शिकोह ने किसकी रचना की थी? तो इसमें आंसर हो जाएगा मजम उल बहरीन। तो मजम उल बहरीन जो है दो समुद्रों का संगम, इसको कहा जाता है दो समुद्रों का संगम है मजम उल बहरीन दारा शिकोह की रचना है। यानी कि इस ग्रंथ में दो समुद्रों का तात्पर्य है हिंदू धर्म में रुचि का पता चलता है और इस ग्रंथ में हिंदू और मुस्लिम सूफी मत का तुलनात्मक वर्णन किया गया है। क्वेश्चन नंबर 25 है, शेरशाह सूरी कहाँ उपज का केवल चतुर्थांशी भूमिकर के रूप में लेता था? शेरशाह सूरी कहाँ उपज का केवल चतुर्थांशी भूमि कर के रूप में लेता था? दिया है आगरा, सासाराम, मुल्तान, लाहौर। तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, मुल्तान। शेरशाह सूरी कहाँ उपज का केवल चतुर्थ चतुर्थांशी भूमिकर के रूप में लेता था? तो इसका आंसर हो जाएगा मुल्तान। सी आंसर होगा मुल्तान। तो ये थे क्वेश्चन आज के लिए। तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आए तो इसको लाइक करें, अपने दोस्तों के आदि से शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम। मिलते हैं अगले वीडियो में।